बारहवीं कक्षा की पाठ्य पुस्तक अंतरा से पाठ एक आप सबके सामने पेश है। पाठ से संबंधित कवि का जीवन परिचय इस भाग में हम पढ़ेंगे। कवि का नाम है जयशंकर प्रसाद। इनका जन्म हुआ था सन अट्ठारह सौ नवासी में और मृत्यु हुई उन्नीस सौ सैंतीस में। जयशंकर प्रसाद का जन्म जो है वो काशी में हुआ। वे विद्यालयी शिक्षा केवल आठवीं कक्षा तक ही प्राप्त कर सके, किंतु स्व अध्याय यानी स्व अध्याय का अर्थ है स्वयं से पढ़ाई करना, किंतु स्व अध्याय द्वारा उन्होंने संस्कृत, पाली, उर्दू और अंग्रेजी भाषाओं तथा साहित्य का गहन अध्ययन किया। कहने का अर्थ यह है कि जो जयशंकर प्रसाद जी हैं उन्होंने आठवीं कक्षा तक ही सिर्फ पढ़ाई की, उसके बाद की सारी पढ़ाई उन्होंने स्वयं से की है, जिसके अंतर्गत उन्होंने संस्कृत, पाली, उर्दू और अंग्रेजी जो भाषाएं हैं इन पर अपनी मजबूत पकड़ बनाई, वो भी स्व अध्याय से। इतिहास, दर्शन, दर्शन जिसे फिलॉसफी कहा जाता है, धर्मशास्त्र और पुरातत्व के वे प्रकांड विद्वान थे। यानी कि स्वाध्याय से उन्होंने इतने सारे विषयों में अपनी विद्वता को हासिल किया, वो विद्वान कहलाते थे इन क्षेत्रों में। प्रसाद जी अत्यंत सौम्य, शांत एवं गंभीर प्रकृति के व्यक्ति थे। गंभीर यानी जो किसी भी विषय को बहुत ही गहराई से सोचते हों। वे परनिंदा यानी पराये की निंदा करना, बुराई करना, एवं आत्मस्तुति या फिर अपने विषय में बढ़ चढ़ कर बताना। आत्मस्तुति, आत्म मतलब स्वयं का, स्तुति मतलब गाना गाना। तो वे दूसरों की निंदा और अपनी बढ़ चढ़ कर बड़ाई दोनों से बहुत दूर रहते थे। बहुमुखी प्रतिभा के धनी थे। मूलतः वे कवि थे, लेकिन उन्होंने नाटक, उपन्यास, कहानी, निबंध आदि अनेक साहित्यिक विधाओं में उच्च कोटि की रचनाओं का सृजन किया है। कवि के रूप में मूलतः मुख्य रूप से जो जयशंकर प्रसाद जी हैं वे कवि के रूप में जाने जाते हैं, लेकिन जो उनके नाटक हैं उन नाटकों की वजह से भी उनकी प्रसिद्धि एक कारण है। इतने प्रसिद्ध नाटक उन्होंने लिखे हुए हैं। उपन्यास, कहानी, निबंध भी जो हैं उनके, इतनी साहित्यिक विधाओं में उन्होंने अपनी उच्च कोटि की रचनाओं का सृजन भी किया है। प्रसाद साहित्य में राष्ट्रीय जागरण का स्वर प्रमुख है। यानी जो प्रसाद जी के साहित्य हैं, जो भी उन्होंने रचनाएं लिखी हैं, उसमें राष्ट्रीय जागरण, देश से संबंधित जो स्वर है, उनका मुख्य विषय है, वो प्रमुखता से देखने को मिलता है। संपूर्ण साहित्य में, विशेषकर नाटकों में प्राचीन भारतीय संस्कृति के गौरव के माध्यम से प्रसाद जी ने ये काम किया। उनकी कविताओं, कहानियों में भारतीय संस्कृति और जीवन मूल्यों की झलक देखने को मिलती है। प्रसाद ने कविता के साथ नाटक, उपन्यास, कहानी संग्रह, निबंध आदि अनेक साहित्यिक विधाओं में लेखन कार्य किया है। उनकी कुछ प्रमुख रचनाएं हैं जो प्रसिद्धि का एक कारण बनी है, जिनमें से हैं अजात शत्रु, स्कंदगुप्त, चंद्रगुप्त, राजश्री, ध्रुव स्वामिनी, जो कि नाटक हैं ये सारे इनके और बहुत ही प्रसिद्ध नाटक हैं इनके। कंकाल, तितली, इरावती। इरावती जो है अपूर्ण है, यानी ये उपन्यास पूरा नहीं कर पाए थे जयशंकर प्रसाद जी। और कंकाल, तितली, इरावती जो है ये इनके तीनों जो है उपन्यास हैं। आंधी, इंद्रजाल, छाया, प्रतिध्वनि और आकाशदीप कहानी संग्रह है इनके। काव्य और कला तथा अन्य निबंध इनके निबंध संग्रह हैं। निबंध संग्रह है ये, सिर्फ एक निबंध नहीं है, यानी ये संग्रह का नाम है, संग, इसके अंतर्गत अन्य निबंध और भी हैं। झरना, आंसू, लहर, कामायनी, कानन कुसुम और प्रेम पथिक, ये इनकी प्रसिद्ध कविताओं में से कुछ कविताएं हैं। यहाँ पाठ्यक्रम में जो कविताएं जोड़ी गई हैं, जिनका नाम देवसेना का गीत है, वो क्या विषय सामने ला रही हैं, वो संक्षिप्त जानकारी इस के माध्यम से हमें पता लगेगी। तो देवसेना का गीत जो है वो प्रसाद के स्कंदगुप्त नाटक से लिया गया है। नाटक के विषय में हमने पाठ्यक्रम में जो पाठ जुड़े हुए हैं, नाटक कैसे लिखते हैं, तो उसमें हमने पढ़ा था कि नाटक को हिंदी साहित्य में दृश्य काव्य भी बोला जाता है, जिसमें देखा भी जाता है और आपको काव्य का कुछ अंश भी देखने को मिलेगा। और आप देख सकते हैं उदाहरण के रूप में हमें यहाँ पे मिल गया कि स्कंदगुप्त नाटक है उनका और उस नाटक से इस देवसेना गीत को लिया गया है। देवसेना मालवा के राजा बंधु वर्मा की बहन है। हूणों के आक्रमण से आर्यवर्त संकट में है। बंधु वर्मा सहित उस परिवार के सभी लोगों को वीरगति प्राप्त हुई, यानी वे हार गए। बची हुई देवसेना भाई के स्वप्नों को साकार करने के लिए और राष्ट्र सेवा का व्रत लिए हुए हैं। जीवन में देवसेना को स्कंदगुप्त की चाह थी, किंतु स्कंदगुप्त मालवा के धन कुबेर की कन्या विजया का स्वप्न देखते थे। जीवन के अंतिम मोड़ पर स्कंदगुप्त देवसेना को पाना चाहता है, किंतु देवसेना तब तक वृद्ध पर्णदत्त के साथ आश्रम में गाना गाकर भीख मांगती हैं और महादेवी की समाधि परिष्कृत करती हैं। तो ये जो स्कंदगुप्त नाटक है उसकी कहानी है, जिससे देवसेना का गीत लिया गया है, जिसमें देवसेना की भावनाओं को दिखाया गया है कि किस प्रकार से अपने परिवार से बिछड़ने के बाद परिवार के सभी लोग जब वीरगति को प्राप्त हो जाते हैं तो देवसेना ही बच जाती हैं, लेकिन वो अपने भाई के स्वप्न को साकार करना चाहती हैं और राष्ट्र सेवा का व्रत ले लेती हैं, यानी देश के लिए काम करने में लग जाती हैं। स्कंदगुप्त को कहीं ना कहीं वो चाहती थी, लेकिन स्कंदगुप्त ने उनको नकार कर जो धन कुबेर की कन्या विजया है उनका स्वप्न देखा करते थे। अब जीवन के अंतिम क्षणों में वे देवसेना को पाना चाहते हैं, लेकिन देवसेना जो कि सब कुछ त्याग चुकी है और अपने जीवन में और आश्रम में गाना गाकर भीख मांगती हैं, अब उनको स्वीकार नहीं करना चाहती हैं और यही कविता का विषय है। स्कंदगुप्त के अनुनय विनय पर जब वह तैयार नहीं होती तो स्कंदगुप्त आजीवन कुंवारा रहने का व्रत ले लेते हैं। इधर देवसेना कहते हैं कि हृदय की कोमल कल्पना सोजा, जीवन में जिसकी संभावना नहीं, जिसे द्वार पर आए हुए लौटा दिया था, उसके लिए पुकार मचाना क्या तेरे लिए अच्छी बात है? आज जीवन के भावी सुख, आशा और आकांक्षा सबसे मैं विदा लेती हूँ। तब वह ये गीत गाती हैं कि आह वेदना मिली विदाई। यानी यहाँ पर देवसेना के विचार को प्रकट करते हुए ये पता लगता है, विचारों को देखते पढ़ते देखकर और पढ़कर ये समझ में आता है कि देवसेना ने ये मान लिया है कि जो भी आप कल्पनाएं करते हैं, जो भी इच्छाएं पालते हैं, अगर वो समय पर पूरी नहीं हुई हैं तो अब उन्होंने भावी सुखों को, आशाओं को और आकांक्षाओं को दूर करके अपने जीवन में वो आगे बढ़ चुकी हैं। और इसी के लिए वो आगे बढ़कर गीत गाती हैं कि आह वेदना मिली विदाई। अब इन वेदनाओं से मुझे विदाई मिल चुकी है क्योंकि मैंने अपनी आकांक्षाओं को पीछे छोड़ दिया है और जीवन में आगे बढ़ गई हूँ। देवसेना का गीत कविता में देवसेना अपने जीवन पर दृष्टिपात करते हुए, नज़र डालते हुए अपने अनुभवों में अर्जित वेदनामय क्षणों को याद कर रही हैं। अर्जित यानी जो उन्हें जीवन भर वेदना मिली है, दुख मिले हैं, उन क्षणों को वे याद कर रही हैं। जीवन के इस मोड़ पर अर्थात जीवन संध्या की बेला में वह अपने यौवन के क्रियाकलापों को याद कर रही हैं। वह अपने यौवन के क्रियाकलापों को भ्रमवश किए गए कर्मों की श्रेणी में ही रख रही हैं। यानी वो अपने यौवन में जो भी उन्होंने सोचा, समझा और करना चाहा, उसके लिए अब वो अपने आप को ही दोषपूर्ण मानती हैं कि वो उन्होंने भ्रमवश किए थे, भ्रम में रहकर वो व्यवहार किया था उन्होंने। और उस समय की की गई नादानियों के पश्चाताप स्वरूप उसकी आंखों से आंसू की अजस्र धारा बहती जा रही है। अपने आसपास उसे सबकी प्यासी निगाहें ही दिखाई पड़ती हैं और वह स्वयं को इनसे बचाने की कोशिश करती है। फिर भी जो उसके जीवन की पूंजी है, सारी कमाई है, वह उसे बचा नहीं सकी। यही विडंबना है, यही वेदना है। प्रलय स्वयं देवसेना के जीवन रथ पर सवार है। वह अपनी द्रुतमान दुर्बलताओं और हारने की निश्चितता के बावजूद प्रलय से लोहा लेती रही है। गीत के शिल्प में रची गई यह कविता वेदना के क्षणों में मनुष्य और प्रकृति के संबंधों को भी व्यक्त करती चलती है। दूसरी कविता कॉर्नेलिया का गीत प्रसाद के चंद्रगुप्त नाटक का एक प्रसिद्ध गीत है। अब जो दूसरा गीत यहाँ पर जोड़ा गया है जिसका नाम है कॉर्नेलिया का गीत, वो प्रसाद जी के ही प्रसिद्ध नाटक चंद्रगुप्त से लिया गया है। कॉर्नेलिया सिकंदर के सेनापति सेल्यूकस की बेटी हैं।
सिंधु के किनारे ग्रीक शिविर के पास वृक्ष के नीचे बैठी हुई हैं। कहती हैं, सिंधु का यह मनोहर तट जैसे मेरी आंखों के सामने एक नया चित्रपट उस उपस्थित कर रहा है। इस वातावरण से धीरे धीरे उठती हुई प्रशांत स्निग्धता जैसे हृदय में घुस रही है। लंबी यात्रा करके जैसे मैं वहीं पहुंच गई हूँ जहाँ के लिए चली थी। ये कितना निसर्ग सुंदर है, कितना रमणीय है। रमणीय यानी सुंदर। हाँ, वह आज वह भारतीय संगीत का पाठ देखूं भूल तो नहीं गई। तब वह गीत गाती हैं, अरुण यह मधुमय देश हमारा। इस गीत में हमारे देश की गौरव गाथा तथा प्राकृतिक सौंदर्य को भारतवर्ष की विशिष्टता और पहचान के रूप में प्रस्तुत किया गया है। तो यहाँ पर कॉर्नेलिया के माध्यम से जो गीत गाया जा रहा है वो देश का बखान किया जा रहा है, उसकी गौरव गाथा बताई जा रही है, संस्कृति का गान गाया जा रहा है और साथ ही उसकी प्रकृति का वर्णन प्रस्तुत किया जा रहा है जो भारतवर्ष की विशिष्टता है और वही उसकी पहचान है। पक्षी भी अपने प्यारे घोंसले की कल्पना कर जिस ओर होते हैं वहीं यह प्यारा भारतवर्ष है। अनजान को भी सहारा देना और लहरों को भी किनारा देना हमारे देश की विशेषता है। सही मायने में भारत देश की यही पहचान है।